अररिया की डीएम साहिबा इनायत खान हमेशा किसी न किसी कारण से मीडिया में चर्चा का विषय बनी रहती हैं। कुछ वक्त पहले उन्होंने भगवान शिव का जलाभिषेक किया था और उसके बाद वो चर्चा का विषय बन गई थी। इसके पहले इनायत खान की चर्चा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। नरेंद्र मोदी खुद उनके फैन हो गए थे कि उन्होंने अपने जिले में कितना अच्छा काम किया है और उसके बाद भी इनायत खान चर्चा का विषय बनी थी। आज हम बिहार के इसी बहुचर्चित डीएम इनायत खान के बारे में बात करेंगे, बताएंगे कि जिनके पति खुद एसपी हैं वो भी बिहार में ही हैं। इनायत खान जो खुद डीएम हैं और इनायत खान जो किसी मंदिर में जाती हैं तो भगवान शिव को जलाभिषेक कर लेती हैं और उसके बाद से क्षेत्र का दौरा करती हैं। इनायत खान जो अगर कोई सैनिक शहीद हो जाता है तब उसके परिवार के उसकी बेटियों को जाकर गोद लेती हैं। और ध्यान दीजिएगा कि धर्म के आधार पर भेदभाव करने वालों, इनायत खान मुसलमान हैं, लेकिन उन्होंने जिन दो शहीद जवानों की बेटियों को गोद लिया है वो दोनों के दोनों जवान हिंदू हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। इनायत खान के बारे में बात शुरू करने से पहले आपको बता दें कि इनायत खान मौजूदा समय में अररिया की डीएम है, लेकिन अररिया के पहले वो शेखपुरा की डीएम थी। और खास बात सुनिए कि शेखपुरा में जब इनायत खान डीएम बनाई गई थी तब बतौर डीएम यानी कि बतौर जिलाधिकारी उनका वो पहला पोस्टिंग था, यानी कि शेखपुरा ही वो जिला है जहां पर पहली बार इनायत खान डीएम बनकर पहुंची थी। और शेखपुरा में उन्होंने इतना शानदार काम किया कि जब नरेंद्र मोदी बातचीत कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे, तब खुद को इनायत खान की तारीफ करने से रोक नहीं पाए थे। एक प्रकार से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इनायत खान के फैन थे कि एक डीएम जो पहली बार जिसकी पोस्टिंग हुई थी बतौर डीएम, उसने अपने जिले में इतना अच्छा काम किया कि उनका जिला सबसे अच्छे काम करने वाले 113 जिलों में पांचवें स्थान पर था। और इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से इनायत खान की जमकर तारीफ की गई। इनायत खान के बारे में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर काफी कुछ कहा गया और उसके बाद चर्चा हुई कि इनायत खान के फैन तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हैं। इनायत खान हमेशा अपने कामों को लेकर चर्चा में रहती हैं। कभी कोई अच्छा काम होता है तो कभी कोई ऐसा काम होता है जो बाकी सबसे हटकर होता है। दरअसल एक किस्सा है कि इनायत खान एक बार उनको क्षेत्र में कहीं भ्रमण करना था, किसी मंदिर के सुंदरीकरण का काम होना था, तो इनायत खान उस मंदिर का भ्रमण करने चली गई। वहां पर वो गई तो भगवान शिव का मंदिर था, तो उन्होंने अपने हाथ से ले जाकर के भगवान शिव को जलाभिषेक किया और इस दौरान की कई सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पर छा गईं। लोगों ने लिखा कि ये अररिया की जिलाधिकारी इनायत खान है जिन्होंने मंदिर का दौरा करने के लिए एक योजना बनाई और जब वो मंदिर में पहुंचती हैं तब वो खुद भगवान शिव का जलाभिषेक करती हैं।
इसके बाद से इनायत खान जब शेखपुरा की डीएम थी तब हमने बताया कि उन्होंने अपने जिले में, जो कि सबसे पिछड़े जिलों में गिना जाता है शेखपुरा, वहां पर इतना अच्छा काम किया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तारीफ करनी पड़ी। इनायत खान के बारे में हम बता दें कि इनायत खान के जो पति हैं वो किशनगंज के एसपी हैं और इनायत खान के बारे में कहानी बताई जाती है कि इनायत खान का जब पोस्टिंग बिहार में हुआ तब उनके पति ने गृह मंत्रालय को चिट्ठी लिखी और कहा था कि हमारा भी पोस्टिंग बिहार में किया जाए, हमारा कैडर बदला जाए। और उसके बाद से इनके पति को भी, जो कि IPS अधिकारी हैं, एसपी हैं, उनको बिहार में भेज दिया गया। अगर इनायत खान के बारे में बात करें तो इनायत खान उत्तर प्रदेश के आगरा की रहने वाली हैं। उन्होंने बीटेक की डिग्री ली है। बीटेक की डिग्री लेने के बाद उन्होंने सिविल सर्विसेज की तैयारी शुरू की थी और उसके बाद से जब उन्होंने परीक्षा दिया तब उनका एक सौ छिहत्तरवां रैंक आया था, यानी कि 176। इसके बाद अब मौजूदा समय में इनायत खान अररिया की डीएम बनकर काम कर रही हैं और बीच में जब पुलवामा में आतंकी हमला हुआ था उस समय भी इनायत खान चर्चा का विषय बनी थी, क्योंकि वहां के दो शहीद जवानों के बेटियों को उन्होंने गोद लिया था और उन्होंने घोषणा की थी कि उन दोनों बेटियों का जो भी खर्च होगा वो सब कुछ वो उठाएंगी, पढ़ाई लिखाई से लेकर शादी विवाह तक। तो अररिया की डीएम इनायत खान के बारे में हमने आपको जानकारी दी। आपको जानकारी कैसा लगा उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा और YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आप तक और भी तमाम जानकारी पहुंचाते रहेंगे। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।